और देश और दुनियों में विज्ञान की कुछ और दल्चस्प खबरों को जानने के लिए आईए देखते हैं साइन्स एक्स प्रेस विज्ञान को अधिक विस्तृत बनाने के लिए केंद्रे विज्ञान, तक्नीकी एवं भू विज्ञान मंत्री डॉक्टर हर्श वर्धन ने हाल में आखों से लाचार लोगों के लिए विशेश अंग्रेजी ब्रेल आटलस का विमूचन किया अटलस भी एक बहुत बड़ी महत्पून भूमी का निभाएगी इस अटलस को बनाने के लिए हमारे विज्ञानिकों ने बहुत वर्शों तक निरंतर काम किया है और आने वाले समय में इसी तरह की और कई एटलसे विज्ञान बच्चों के लिए बनाने का हमारा लक्ष है और उस पर हमारे विज्ञानिकों ने काम करना भी प्रारम कर दिया है ब्रेल आटलस को नाशनल आटलस आंड थीमाटिक मैपिंग ओगनाइजेशन ने तयार किया है और इसे देश भर के स्कूलों में आँखों से लाचार छात्रों के बीच वितरत किये जाने की यूजना है ब्रेल मांचित्र उभरे और सामाने रेखाओं से घेरे होते हैं तथा आँखों से ना देख पाने वाले छात्रों की मदद के लिए उनमें प्रतीक चिन्ह बने होते हैं We feel very encouraged that the mainstream institutions of the government are now becoming more inclusive first of all. They have thought about the population which has some of the other disability that is that itself indicates that as a society we are changing. Atlas is one such initiative which will create an appropriate environment for learning geography by our students. मैं क्या सकता हूँ कि ये बहुत ज्यादा जूजफूल है और आगे भविश्य में बहुत सारे दृष्टी ही इन विद्यार्थियों के द्वारा प्रयोग में आएगा और उनके लिए लाबदायक भी होगा इस आटलस में भौतिक, सामाजिक, आर्थिक और सांस्कृतिक जैसे विद्यार्थियों पर करीब 20 मान्चित्र है